किस वीडियों हम आँपको प्भवया गांधी की लाइफी स्टाल इंकम फैमली बताएंगे और आपको बताएंगे भविया गांधी तारक मेता का शोषोड़ने के पाद क्या कर रहे हैं और आपको यह भी बताएंगे के तपु सेने का कौन सा मेंबर है जो भविया गांधी का रियर लाइ में कजन है जो हम बात करेंगे भविया गांधी के इंट्रेमर कैरियर के बारे भविया गांधी ने अपना टीवी डेब्यू तारक मेता का उल्टा चश्मत से किया जो 2008 में स्टार्ट हुआ बविय गांदी नम्ना फिल्म डेब्व स्ट्राइकर से किया जो 2010 में रिलीज होई बविय गांदी ने 2017 के शुरू में तारक मैतागा शोड़ दिया उनको यह शोड़नी के वज़ा यह थी कि वो फिल्मों में काम करना चाहते बविय गांदी ने अपना गुजराती फिल्म डेब्यू पापा तम ने नहीं समझे के साथ किया जो 25 अगास 2017 में रिलीज होई बविय गांदी के साथ साथ मनोज योशी और जोनी लीवर ने भी इस मूवी में काम किया बविय गांदी 2018 में गुजराती ड्रामा फिल्म बाप कमाल दिकरो अधमाल की और 2019 में बविय गांदी ने गुजराती फिल्म बाउना विचार में लीड रोल प्ले किया और 2019 में ही बविय गांदी ने एंड टीवी के सीरियल शादी के सियापा में भविय गांदी ने एलियन का रोल पले किया अब हम बात करेंगे भविय गांदी का तारख मेता का शोड़ने का फैसला सही था या घलत था जैसे के हम जानते तारख मेता को टाश्र्मा इंडिया के टॉप शोड़ में आता है अब हम बात करें के भविय गांदी के अवार्ड के बारे में भविय गांदी ने 2010 मेंटियन टैली अवार्ड जीता, 2011 में Zee Gold अवार्ड जीता, Best Child Artist के लिए 2011 में सब के अनोखे अवार्ड जीता और 2016 में Nickelodeon Kid Choice अवार्ड जीता भविय गांदी के ड्रीम है के वो डिरेक्टर बढ़ना चानते हैं भविय गांदी के मदर का नाम यश्रुजर गांदी है भविय गांदी कजन है समेशा के जो तारक में था शो में गुरुचन सिंग सोडी यानि के गोगी का रोल प्ले करते हैं बविया गांदी को गोड़ सवाडी को भी बहुत शोक है बड़े बविया गांदी ने गोड़ सवाडी जीतू वर्मा होड्स रैडिंग इंस्टिटूट से स्वी की बविया गांदी तारक में तो शोक में काम करने के तकरीबन एक लाक रुपया पर अपिसोड लेते थे